तो चलिए दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे आज के एक नए वीडियो में और आज हम हैं महराष्ट्र के महाबलेश्वर में जहां हम आपको आज दिखाने जा रहे हैं एलफिन स्टॉन पॉइंट इस पॉइंट के बारे में मैंने अपने दोस्तों के मुँझे बहुत सुन रखा है तो आज मैं सामने से इसे देखने जा रहा हूँ इस वक्त हम लोग एलफिन स्टॉन पॉइंट के पार्किंग में पहुँच चुके हैं अब यहां से हमें पैदल चलके जाना है तो चलिए दोस्तों पैदल करते हैं अब ट्रैकिंग देखते हैं आगे यहां के व्यू कैसे होते हैं पहली बार तो मैं आया हूं इधर वाव क्या आश्म व्यूट है अब दुल खुस हो गया यह ने जाए देखकर एकदम बहुत है यहां का इकदम व्यूट हाँ आप देख सकते हो एकदम चलिए और नीचे चलते हैं फिर अगया है यह है हमारे ड्राइवर सहाब ड्राइवर सहाब का स्पेशल इंटर्व्यू होगा क्या सम्मिल रहा है थर अच्छ वाव चने मैंगी को ड्रिंक्स यह थर हमारे बिहारी भाईया वाव मज़ा आगया एक दम यह नजरा देखकर है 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 फिल्फिंस्टों पॉइंट चलिए दिखाते हैं आपको यह काने जारा पहले दर देख सकते हैं आप जंग आप चलिए अच्छ वाव यार क्या मस्त खूपशुरत और सांतार वियू है यार कुछ वर्ड्स नहीं है मेरे पे यार चलिए नस्दिक्स आपको दिखाते हैं आप वियू हम है हमारी यूपी वाले भाईया मस दिख रहा है एक दम मस दिख रहा है वाव फॉग और इसके साथ यह नजारा दिल खुश हो गया यह नजारा देखकर एक तम इधर चलते हैं इधर से दिखाते हैं आपको चारो तरफ यह पहार और यह वादियां और उस पे यह फॉग एकदम चार चांद लगा रहे हैं मानलो इतना मजा आ रहा हमें यहाँ पे पारकिंग में जहां हमने गारी खड़ी की है वहाँ से इस पॉइंट पर आने के लिए अराउंड 100 फूट स्टैप हमने चले होंगे 100 कदम चलने के बाद हमें यह पॉइंट दिखा यहाँ पे वुई पॉईट आने के लिए रहे होंगे पोटो फोटो तो दोस्तों देख सकते हो आप मेरे पीछी का नजारा क्या भ्यानक सा नजारा है यार क्या खुबसूरत सा नजारा है देख लोग आप बहुत ही मजारा है मुझे यहां पड़ा के बाइदा पीछे का नजारा है जो लोग है यहां काफी संख्या में लोग यहां पर है और काफी मजा भी आ रहा है यहां पर पूने में उतनी ठंड लग रही है और यह जो आप फॉक देख रहे हो इसका तो एक अलग ही मजा यार क्या बता हूं चलिए कुछ अच्छे स्कॉट के बढ़ टेरी मार भाई भाई यह थे भाई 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 पर च्छल लिए चलिए करें चलिए कारें का इसे पर खाफी संख्या बंदर यहां कठा हो गया है ऐसे तो मंगी पॉइंट है एक अलग से बट यहां वी बहुत जादे हा गया एक तो इतनी ठंडी ठंडी हवाय बह रही है कि सरीर का कपड़ा कम पड़ता जा रहा है यहां कुछ लोगों को देख रहा हूँ, खास कर कुछ महतरमाओं को उन्हें देखकर तो ऐसा लग रहा है कि जैसे वह हीटर लेकर पैदा हुई हो उपर से ये लोग बंदर के साथ बदमासी कर रहे हैं, अरे महतरमा कहीं बंदर छिर्खानी कर दिया न तो बहुत दिक्कत हो जाएगी आपको चलिए फिर यहां सभी चलते हैं अब अपने लोग तो चलिए अब आपसे मुलाकात होगी महाबलेश्वर के पार्ट 3 में तब तक के लिए जय हिंद जय महराष्ट्रा जय महाबलेश्वर